नमस्कार दोस्तों आपका अपने चैनल मनोज गुप्ता के एडमी में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम लोग क्लास फिफ्ट के मैट्स में प्रॉब्लम से ठर्टी वन करने वाले हैं दोस्तों अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब आज चैनल लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ सेयर कीजिए दोस्तों अधर सब्जेक के भी क्वेशन एंसर के वीडियो बना करके अपलोड किया गया है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया आप लोग वहाँ पर जा करके देख सकते हैं तो आइए अब हम लोग चलू करते हैं प्रॉब्लम से है ठाठी यह था धिए प्रॉब्लम से के प्रोब्लम से ठ्रेट write the names of the arc with and points yes and yum तो यहां पी देखोगे क्या क्या है yes and yum तो कौन-कौन सा आएगा देखोगे यहां पे point yes बना लिया और यहां पे point yum बना लिया अब कौन-कौन सा आएगा yes, yum and yes, yum तो इसके answer में लिखोगे क्या हैगा arc yes, yum and arc yes, yum are the arcs with and point yes and yum means yes and yum में कौन-कौन सा आएगा yes, yum and yes, yum ना next करते हैं second question में क्या दिया गए write the names of the arcs with the and point yel and yum yel point काँ पे है यह है and yel point यह है कौन-कौन सा arc बनेगा yel yum yum and yel yes, yum तो इसके answer में आएगा arc yel yum and yel and arc yel yes, yum are the arcs with the and points yel and yel कुछ इस तरीके से आएगा, now next करते हैं second question में क्या बोल रहा है write the names of arcs that points a, b, c and d in the given circle give rise to means हमको यहाँ पे a, b, c, d, a point दिया गया है इसका हमको arc लिखना है तो यहाँ पे answer में लिखते हैं सबसे पहले point बनाते हैं यहाँ पे क्या है a and c इसका पहले बना लेते हैं तो कौन-कौन सा arc बनेगा a, b, c and a, d, c तो यहाँ पे first में लिखेंगे arc a, b, c and arc a, d, c are the arcs with the end points a and c means a and c के end points से कौन-कौन सा बनेगा a, b, c and a, d, c यह कुसका बना a and c का बना अब हम लोग क्या करते हैं b and d का end point रहेगा उससे बनाते हैं तो यहाँ पे इसके लिए second में लिखेंगे कौन-कौन सा बनेगा b and d से तो यह क्या जगा b, a, d and b, c, d यहाँ पे लिखेंगे arc, b, a, d and arc, b, c, d are the arcs with the end points b and d means b and d point को रख करके b, a, d and b, c, d arc खिचा जा सकता है, बना जा सकता है now next question करते हैं third question में क्या बोला गया give the names of the arcs that are made point p, q, r, s and t in the figure मतलब हमको यहाँ पे p, q, r, s, t दिया गया है और यहाँ पे हमको arc बताना है यहाँ पे बहुत सारे बनेंगे तो इसके answer में आएगा सबसे पहले first लिखते हैं किसके लिखते हैं p and r के लिए यह दो point के लिखते हैं यहाँ पे लिखेंगे arcs with the end points p and r तो p and r से कौन-कौन सा बनेगा p, q, r, a की यह बन जाएगा तो यहाँ पे लिखेंगे arc, p, q, r उसके बाद में यहाँ से पकड़ना है न तो यह हो जाएगा p, t, r भी ले सकते हो p, s, r भी ले सकते हो आपके उपर है यहाँ पे मैं लिखेंगे arc, p, t, r मैंने यह दो लिखा है अब क्या करते हैं अब t, and q से लेते हैं तो यहाँ पे लिखेंगे second के लिए आजाएगा arcs with the end point, t, and q यह हो जाएगा arc, देखोंगे क्या हो जाएगा t, p, q और t, s, q यहाँ पे t, p, q यहाँ पे हो जाएगा arc, t, s, q अब क्या करते हैं q, and yes लेते हैं यहाँ पे third में लिखोंगे arcs with the and point, q and yes यहाँ पे देखो कि q and yes में क्या हो जाएगा q, r, yes यह हो जाएगा arc, q, r, yes and second क्या हो जाएगा q, ps लिख लो यह हो जाएगा q, p, yes अब क्या करते हैं ps का लेते हैं p, and, yes का लेते हैं यहाँ पे fourth number में लिखते हैं arcs with the and point p, and, yes अब p, and, yes में क्या क्या हैगा देखो कि p, t, yes p, t, yes इस साइड हो गया देखो कि p, t, s हो गया then p, q, yes कर दो arc, p, q, yes अब किसका कर सकते हैं देखो कि यहाँ पे r, and, t का करते हैं यहाँ पे fifth में लिखते हैं आप लोगों को यह वीडियो कैसा लगा आप लोग comment box पे जरूर लिख करके बताईए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजें अपने friends के साथ सेर कीजें ताकि उनको भी problem से 31 मिल सकें और इस channel को subscribe कीजिए नमस्कार दोस्तों